ये ना सिर्फ बच्चे को खासी से दूर रखता है, बलकि उसकी जुखाम को भी जल्दी ठीक कर देता है हाई पेरेंट्स, वेलकूम बेक टू माया का मदर हुड और इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाली हूँ खासी से बचने का एक अमेजिंग घरेली नुजगा, यूजवली जब भी बच्चों को जुखाम होती है, अल्मोस्ट 90% केसे में उनको खासी होगी जाती है हम बहुत सावदान रहते हैं कि ये नहीं खाना, वो नहीं पीना, पता नहीं क्या क्या करते हैं बट फिर भी खासी हो जाती है, कुछ भी खाम नहीं आता लेकिन ये जो नुसकम आपके साथ शेयर कर रही हूँ, अगर आप ये ट्राई करते हो जुखाम में तो बच्चे को खासी तो होगी नहीं, प्लस उसका जुखाम भी जल्दी ठीक हो जाएगा है ना कमाल की बाद, तो चलिए बिना किसी देरी के आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं इसे हम दो तरीके से बना सकते हैं, सबसे पहले बात करते हैं, मेथर नमबर वन की तो इसके लिए आपको दो कप पानी एक बरतर में लेके गेस पे चड़ाना है उसमें आपको डाले है चार पते तुलसी की एक टुकड़ा अधरक का कोट के आदा टीस्पून चाय पती का और थोड़ी सी हल्दी इसे हम तब तक करम करेंगे जब तक कि यह पानी अपनी क्व बढ़े हैं या फिर आप इसे यूज कर सकते हो एक खासी से तो बचाएगा इक प्लस जुखाम को भी दो ही दिन में ठीक कर देगा बात करते हैं मेथर नमबर टू की तो यह नोर्मली बच्चों के लिए यूज किया जाता है इसके लिए आपको एक कप पानी लेके गेस पे बैंस का वह हम उसमें एड करेंगे और नोर्मली जरसे गरम करके दूद पिलाते हैं बच्चे को वैसे हम उसको दूद पिला देंगे अगर आपको लगता है कि तुलसी या द्रक की वज़े से इसका टेष्ट थोड़ा सा कड़वा हो गया आपका बच्चा नहीं पी रह है तो हम इसमें थोड़ी सी मिश्री एड कर सकते हैं जिसकी वज़े से ये पीना आसान हो जाएगा बच्चे के लिए कुछ लोग इसमें हल्दी भी एड करते हैं तो आप भी बच्चे को हल्दी डाल के दे सकते हो बट आपको ट्राई करना है कि आप हल्दी वाला दूद बच के जाना हम मिलते हैं अगले वीडियो में तिल दिन टेक केर बाबाई